हेलो बच्चों, I am Rashmi, your maths teacher. तो इस वीडियो में हम इस एक्सरसाइज का, Miscellaneous Exercise का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम सॉल्व करने जा रहे हैं। ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये ये समझ लो कि ये आपको एग्जाम आप देने जाओगे ना तो ये क्वेश्चन तो आपको वहां पे मिलेगा ही मिलेगा। ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये बिल्कुल अलग तरीके से सॉल्व होगा और बहुत कम बच्चे होते हैं जो इसका सॉल्यूशन माइंड में रख सकते हैं, क्योंकि ये कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं ना जिनको सॉल्यूशन हमें थोड़ा सा दिमाग में रखना होता है कैसे सॉल्व होगा। तो ये क्वेश्चन उसी तरीके का है कि आपको यहाँ पे क्यों करना है वो हम लास्ट में बात करेंगे जब हमारा सॉल्व हो जाएगा। ये मेथड हमने यहाँ पे क्यों लगाया। तो क्वेश्चन देखो, if alpha and beta are different complex number, alpha और बीटा डिफरेंट Complex Number है। अगर अल्फा आपका ए प्लस आयोटा बी है तो बीटा आपका यहाँ पे सी प्लस आयोटा डी है। तब हमें यहाँ पे एक और चीज गिवन है, मोड ऑफ बीटा आपका वन, ये चीज हमें यहाँ पे गिवन है। तो जो गिवन है उसको तो हमें यूज करना ही होता है और तब हमें इसकी वैल्यू यहाँ पे फाइंड करनी होती है। किसकी वैल्यू? ये जो हमें यहाँ पे दिया beta minus alpha upon one minus alpha bar beta का मॉड्यूलस, ये हमें यहाँ पे फाइंड करना होता है। तो आप ये सोचो कि मैं यहाँ पे कोई अल्फा बीटा लेट कर लेती हूँ, इसमें पुट कर लेती हूँ और सॉल्व कर लेती हूँ, तो हमें ऐसे नहीं करना है। ऐसे क्यों नहीं करना? तो देखो ये जो हमारा यहाँ पे क्लास क्वेश्चन नंबर टेन था, ये बिल्कुल इसी तरीके से था। यहाँ पे मॉड्यूलस में वैल्यू थी और हमें इसकी वैल्यू को फाइंड करना था, बट यहाँ पे z1 z2 हमें गिवन था। तो जब गिवन था तो हमने पुट किया और पूरा सॉल्व करके हमने आंसर बता दिया। लेकिन यहाँ पे हमें अल्फा और बीटा गिवन नहीं है, जो हमें गिवन है उसको हमें यहाँ पे यूज करना है। आप अल्फा और बीटा की वैल्यू रख दोगे तो ये थोड़ी ना फिर यूज आएगा। तो इसीलिए यहाँ पे इसको इस तरीके से हमें बिल्कुल नहीं करना, हम इसको दूसरे तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो देखो मैं आपको कब से ना एक फॉर्मूला बार बार पढ़ा रही थी, क्या? A plus B A minus B, अगर Complex Number में है A plus iota B A minus iota B, उनका प्रोडक्ट यहाँ पे क्या होता है A square plus B square होता है। तो वो वाला फॉर्मूले से हम इस क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व करेंगे। देखो ये वाला फॉर्मूला हम कब से पढ़ते आ रहे हैं ना, मैंने आपको कहा था ना आप इसको फॉर्मूले की फॉर्म में याद रख लो, हम बार बार इसमें स्टेप्स नहीं करेंगे, इसको ब्रैकेट खोल के मल्टीप्लाई करेंगे वैसे नहीं करेंगे। ये सीधा Complex Number के मल्टीप्लाई का, जैसे एल्जेब्रिक फॉर्मूला था वैसे तो ये Complex Number का फॉर्मूला है। तो a plus iota b को अगर हम a minus iota b से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा a square plus b square आता है। और अगर रियल नंबर को हम यहाँ पे करते हैं a प्लस बी को a minus b से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा a square minus b square आता है। बस साइन का डिफरेंस है, आयोटा स्क्वायर की वजह से ये पॉजिटिव हो जाता है। ठीक है, जब आप इसको ब्रैकेट ओपन करके खोलोगे तो ये आयोटा स्क्वायर वाली टर्म आती है, उसी से ये नेगेटिव साइन आपका पॉजिटिव हो जाता है। तो देखो अगर मैं यहाँ पे लेट करूं, लेट मेरा जो z है वो a plus आयोटा b है, तो आप मुझे बताओ यहाँ पे आयोटा वाला साइन चेंज कर देता है, वो कौन सी टर्म होती है? जब हम इसका क्या कर दे, कॉन्जुगेट कर दे। अगर मैं z के ऊपर बार लगा देती हूँ तो इसके ऊपर भी बार लग जाएगा, और बार का क्या काम होता है, जहां पर भी आयोटा दिख रहा है उसका साइन वो क्या कर देता है, चेंज कर देता है। तो अगर ये मेरा z है तो ये मेरा z बार है। ठीक है, ये दिख रहा है ये z है तो ये क्या है, मेरा z बार है।
और a square plus b square कब आता है, तो ये भी आपको पता है, मॉड्यूलस ऑफ z जब हम यहाँ पे करते हैं तो under root of a square plus b square आता है, ये भी हमें पता है कि मॉड्यूलस ऑफ z क्या होता है, under root of a square plus b square होता है। तो हमें यहाँ पे क्या चाहिए, only a square plus b square चाहिए, रूट नहीं चाहिए। तो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड, हम यहाँ पे स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देंगे ताकि जो फॉर्मूला हमें चाहिए वो हम लिखें। तो ये हो गया मॉड्यूलस ऑफ z का square equal to under root of a square plus b square का होल स्क्वायर। स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा तो मॉड्यूलस ऑफ z का स्क्वायर आपका क्या हो जाएगा, a square plus b square हो जाएगा। तो हम इस a square plus b square की जगह पे क्या रख सकते हैं, मॉड्यूलस ऑफ z का स्क्वायर रख सकते हैं, ये रख सकते हैं। तो ये हमें यहाँ से z है और अगर हम उसको z बार से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो मॉड्यूलस ऑफ z के होल स्क्वायर के इक्वल होगा। तो यहाँ ये मैंने इंट्रोडक्शन में भी आपको पढ़ाया था ये सेम फॉर्मूला, तो ये आपका यहाँ पर हो गया, एक फॉर्मूला में मिल गया। जो हमें चीज पता थी वहीं से हमने एक फॉर्मूला बना दिया कि किसी भी Complex नंबर को अगर उसके कॉन्जुगेट से आप मल्टीप्लाई करते हो तो वो उसके मॉड्यूलस के होल स्क्वायर के इक्वल होता है, ठीक है। तो ये टर्म आपको यहाँ पे याद रखनी, इस क्वेश्चन के लिए आपको ये वाला यहाँ पे याद रखना। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं ना, हर सब्जेक्ट में ऐसा कोई चीज होती है जो हमें याद रखनी पड़ती है, तो ये वाला क्वेश्चन हम इस वाले मेथड से, इस फॉर्मूले से करेंगे, ये आपको याद रखना है। ओके, तो अब ये हमने यहाँ पे मेन फॉर्मूला जो हम यहाँ यूज कर रहे हैं वो मैंने लिख दिया और हमें इसकी वैल्यू को यहाँ पे फाइंड करना है। तो ये जो इसके अंदर है, अब ये फॉर्मूला तो हम तभी लगाएंगे ना जब हमारे पास z होगा, तो हमारे पास तो अभी z है नहीं क्वेश्चन के अंदर कहीं पर भी। तो हम ये जो मॉड्यूलस के अंदर आपको यहाँ पे जो टर्म दिख रही है beta minus alpha upon one minus alpha bar beta, इसको हम यहाँ पे लेट कर लेंगे कि ये हमारा z है। तो हम इसका z फाइंड करेंगे, फिर इसका कॉन्जुगेट फाइंड करेंगे, फिर दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। इस तरह से हम यहाँ पे इसके अंदर वैल्यू को पुट करके उसको सॉल्व करेंगे। देखो इसको मैंने z मान लिया, z बार आप यहाँ से फाइंड कर सकते हो, मॉड्यूलस ऑफ z यहाँ से देख सकते हो, बट मॉड्यूलस ऑफ z तो हमें यहाँ पे वैसे ही दिया हुआ है, तो बस हम इसका यहाँ पे क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। तो अभी हमारा यहाँ पे जो दिया हुआ है इस क्वेश्चन के अंदर जो हमें यहाँ पे जो दिया हुआ है वो मॉड्यूलस ऑफ z दिया हुआ है। तो मॉड्यूलस ऑफ z तो हमें पता है, हम z फाइंड कर लेते हैं, z बार फाइंड, z बार या कॉन्जुगेट ऑफ z फाइंड कर लेते हैं और यहाँ पर तीनों की वैल्यू रख लेते हैं। तो ये तो हमारा यहाँ पे अगर इसको देखें तो ये हमारा क्या है, ये मॉड्यूलस ऑफ z है। तो ठीक है, तो इसी अकॉर्डिंग अगर मैं इसको z लेट कर दूं ये मॉड्यूलस ऑफ z है, तो नाउ लेट, तो हमने अंदर वाले को z लिख लिया, अब z हमारा आ गया, मॉड्यूलस z आ गया। अब हमें कॉन्जुगेट ऑफ z चाहिए तो मैंने यहाँ पे z बार लगा दिया। जो भी आप यहाँ पे लेफ्ट में कर रहे हो वो का वो आपको राइट में करना होता है। तो इधर तो z बार हो गया, अब यहाँ पे इस बार को हमें सॉल्व करना पड़ेगा। तो हमें यहाँ पे एक फॉर्मूला पता है कि z1 one upon z two का जो होल बार होता है उसको हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, z1 का bar divided by z2 का बार यहाँ पे हम ऐसे लिख सकते हैं। ये हमारे पास फॉर्मूला पता है, हमने प्रॉपर्टी पढ़ी हुई है। तो यहाँ पे आप इसको क्या कर दोगे, z बार इक्वल टू, तो ये बीटा और अल्फा आपके Complex Number है, बीटा और अल्फा आपके यहाँ पे क्या है, Complex Number है। और अभी जब अभी हमने जितनी बार भी क्वेश्चन को सॉल्व किया है तो हमने यहाँ पे क्या देखा, तो z बार का काम क्या होता है, ये आयोटा वाली टर्म का साइन चेंज कर देता है, यही इसका काम है ना, इसकी इसकी जॉब क्या है कि ये आयोटा वाली टर्म जहां भी दिखेगी उसका साइन चेंज कर देगा। लेकिन अब यहाँ पे हमें नहीं पता कि बीटा के अंदर आयोटा वाला कौन सा नंबर है, अल्फा के अंदर कौन सी टर्म है जो आयोटा के साथ है। तो अभी हम कुछ नहीं करेंगे, सीधा बीटा के ऊपर अल्फा लगा देंगे और अल्फा के ऊपर यहाँ पे बार लगा देंगे, बीटा के ऊपर बार और अल्फा के ऊपर बार लगा देंगे, क्योंकि ये हमें क्या दिया हुआ है, Complex Number दिए हुए। जैसे हमने यहाँ जेड के ऊपर बार लगाया ना, वैसे ये भी बीटा, जैसे यहाँ पे जेड किसी Complex Number को रिप्रेजेंट कर रहा है, वैसे ही बीटा और अल्फा भी किसी Complex Number को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे पहले इस पे बार लगाएंगे तभी तो इसके ऊपर आएगा, या इस पे बार लगाएंगे तभी इसके ऊपर आएगा ना। तो अभी हम सीधा सिर्फ इनके ऊपर बार लगा रहे हैं, उसके आगे हम अभी नहीं सोच रहे हैं। तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, बीटा माइनस अल्फा का बार, ये वाला फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, और ये डिवाइड का साइन हो गया, और वन माइनस अल्फा बार बीटा के ऊपर भी हमने बार लगा दिया। अब एक एक टर्म जो आपको पता है उसके अकॉर्डिंग देखना। नाउ बार अगेन आपका चेंज होता है कि z1 one minus Z two पे जो अगर आप बार लगाओगे तो वो भी शिफ्ट हो जाता है, अलग अलग z1 पे बार अलग चला जाएगा और z2 पे बार अलग चला जाएगा। तो सेम यहाँ पर भी होगा और यहाँ पर भी होगा। तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका z bar equal to beta के ऊपर बार आ जाएगा माइनस अल्फा के ऊपर बार आ जाएगा और डिवाइडेड बाय, ये तो आपका बार हमेशा Complex Number पे आता है तो वन के ऊपर बार नहीं आएगा, ये एक रियल नंबर है। और यहाँ अल्फा के ऊपर एक बार तो है और दूसरा बार और आ जाएगा और बीटा के ऊपर बार आ जाएगा। तो सिर्फ ये चीज आपकी यहाँ पे सॉल्व करनी रही। देखो z bar equal to A minus iota B है, अगर मैं z बार का एक बार और कॉन्जुगेट कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, a माइनस आयोटा बी के ऊपर बार लग जाएगा, ये z बार है ना, तो a माइनस आयोटा बी के ऊपर बार ये क्या कर देगा, साइन चेंज कर देगा। तो ये a plus iota B, z के ऊपर डबल बार यहाँ पे क्या बन जाएगा, a प्लस आयोटा बी यानी कि z के इक्वल बन जाएगा। समझ में आ गया? तो z के किसी के भी ऊपर अगर आप डबल बार लगाते हो तो जो स्टार्ट हुआ वो वो का वही रहेगा। Z के ऊपर मैं डबल बार लगा दूं तो वो भी यही रहेगा, ये इक्वल z होगा। Z के ऊपर डबल बार इक्वल टू मेरा क्या होगा, यहाँ पर z होगा। तो ये अल्फा के ऊपर डबल बार आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, अल्फा हो जाएगा। तो ये हो जाएगा beta bar minus alpha bar one minus alpha beta bar हो जाएगा। ये हमारा यहाँ पे क्या आया, z का बार आ गया। तो हमें जो जो वैल्यू यहाँ से हमें चाहिए थी वो तीनों हमें मिल गई है।
ओके, तो एक चीज हमने यहाँ पे और यूज की थी, Z1 Z2 का जो होल कॉन्जुगेट होता है उसमें भी हम यहाँ पे बार को इस तरह से अलग अलग सेपरेट कर सकते हैं, तो इसीलिए हमने यहाँ पे ये वाला भी यूज किया। तो जहां पे जो भी प्रॉपर्टी यूज करें वो आपको लिख लेनी है। ये हमने यहाँ पे यूज किया, ये भी मैंने साइड में लिख दिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हमारे पास मॉड्यूलस ऑफ z भी है, हमारे पास z भी है और z बार भी है, ये तीनों वैल्यू अब आप इसमें पुट कर दो। किसमें, मैंने इसको इक्वेशन नंबर ए नेम कर दिया, तो ए में पुट कर दो। मॉड्यूलस ऑफ z को वन कर दिया, z को टू कर दिया और z बार को मैंने यहाँ पे इक्वेशन नंबर थ्री कर दिया। तो क्या लिखेंगे, putting one value of from one to three in equation number A. Okay, तो ये हमने यहाँ पे now putting value of z, z bar and modulus of z in equation number A. तो इक्वेशन नंबर ए हमारी क्या थी, z into z bar equal to modulus of z का स्क्वायर। तो यहाँ पे मैंने क्या रख दिया, यहाँ पे मैंने z की वैल्यू रख दी जो कि हमारी ये रही, फिर मैंने यहाँ पे मॉड्यूलस ऑफ z की वैल्यू भी रख दी जो हमने सॉल्व करके यहाँ पे बनाई थी, और यहाँ से ये मॉड्यूलस ऑफ z तो हमें यहाँ पता ही था, तो वो सीधा सीधा हमने यहाँ पे पुट कर दिया और उस पर स्क्वायर लगा दिया। अब बस इसको कुछ नहीं करना है आपको, क्योंकि हमें इसकी वैल्यू निकालनी तो इसको नहीं सॉल्व करना है। स्क्वायर को हम बाद में देख लेंगे, स्क्वायर हमें नहीं चाहिए, तो हम इसको नहीं इसके अंदर कुछ भी नहीं करेंगे, सिर्फ इसको सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करके और हम इसकी वैल्यू को लेकर के आएंगे। स्क्वायर तो हम इधर शिफ्ट कर सकते हैं, अंडर रूट बन सकता है ये। तो नाउ इसको सॉल्व करो, तो न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करो, तो ये हो जाएगा बीटा माइनस अल्फा और ये हो जाएगा beta bar minus alpha bar, और डिवाइडेड बाय ये वाला ब्रैकेट इससे मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना, ये अल्फा बार बीटा, ये अल्फा बीटा बार है, ये गलती मत कर देना कि एक समझ के और यहाँ पे सीधा इसे इसको सॉल्व कर लो। तो ये अल्फा बीटा बार है, ये हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया, और ये टर्म आपकी यहाँ पे एज इट इज, ये तो साथ की साथ चलती रहेगी, इसके साथ में कुछ भी नहीं करना है। तो इसको कैसे सॉल्व करोगे, पहले बीटा को इस ब्रैकेट के साथ लिखो, फिर माइनस अल्फा को इसके साथ लिखो, सेम यहाँ पे भी वन को इसके साथ लिखो और माइनस अल्फा बार बीटा को इसके साथ लिखो, क्योंकि कोई फॉर्मूला तो यहाँ लग नहीं रहा है, तो हम ऐसे ही इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले, ओके, तो जो मैंने आपको कहा बीटा को इस ब्रैकेट के साथ में और माइनस अल्फा को इसके साथ में, और यहाँ वन को इसके साथ और माइनस अल्फा बार बीटा को इसके साथ हमने लिख दिया। अब क्या करना है आगे, ओनली सॉल्व करना है, तो सॉल्व करो। बीटा बीटा बार से मल्टीप्लाई हो गए, बीटा बीटा बार हो गया, फिर प्लस माइनस माइनस ये हो गया आपका बीटा अल्फा बार हो गया, फिर माइनस यहाँ पे क्या हो गया, माइनस प्लस माइनस, तो ये हो गया अल्फा बीटा बार हो गया, और माइनस माइनस प्लस तो अल्फा अल्फा बार हो गया। ये समझ में आ गया? ये तो अभी हम सिर्फ लिख रहे हैं, लिखने में बार लगाने में गड़बड़ मत करना। वन को किसी से भी मल्टीप्लाई करो वही टर्म आती है, तो ये one minus alpha beta bar हो गया। इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस प्लस माइनस, वन से मल्टीप्लाई होके ये अल्फा बार बीटा ही रहेगा, माइनस माइनस प्लस हो गया, तो ये अल्फा को अल्फा के साथ, बीटा को बीटा के साथ लिख दिया, तो ये अल्फा इंटू अल्फा बार हो गया और ये बीटा इंटू बीटा बार हो गया, इक्वल टू में तो ये हमारा चल ही रहा है, ये तो ऐसे ही आप बार बार भले लिखते रहो, या छोड़ दो, ठीक है, बाद में एक साथ लिख देना। फिर ये हमारा हो गया। अब इसमें से देखो हम यहाँ पे क्या चीज सॉल्व कर सकते हैं। एक तो वैल्यू हमें यहाँ पे गिवन थी beta, mod of beta equal to, एक तो हमें यहाँ पे वन गिवन था। देखो कौन कौन सी वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं वो हम यहाँ पे देखते हैं। तो देखो सबसे पहले आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे हमें चाहिए, वो हमें यहाँ एक तो क्वेश्चन में गिवन है कि किसी भी नंबर, किसी भी Complex Number और उसके कॉन्जुगेट का जो मल्टीप्लाई होता है वो मॉड्यूलस ऑफ जेड के होल स्क्वायर के इक्वल होता है। तो हमें यहाँ पे टर्म मिल रही है, ये बीटा है, ये बीटा बार है। जैसे जेड और z bar equal to modulus of z square है, सेम यहाँ पर भी बीटा इंटू बीटा बार क्या हो जाएगा, मॉड्यूलस ऑफ बीटा के होल स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। वैसे ही अल्फा इंटू अल्फा बार जो होगा वो मॉड्यूलस ऑफ अल्फा के स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। ये जो प्रॉपर्टी हमें यहाँ दी हुई है हम वो की वो सेम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो जो जो हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं वो लिख लेते हैं। नाउ यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, z into z bar equal to, हमें पता है मॉड्यूलस ऑफ z square होता है, तो इसका मतलब यहाँ से इसी से हमने क्या लिखा कि बीटा इंटू जो बीटा बार होगा वो मॉड्यूलस ऑफ बीटा के स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा, एंड अल्फा इंटू जो अल्फा बार होगा वो मॉड्यूलस ऑफ अल्फा के होल स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। तो दिमाग बिल्कुल खोल के इसको समझना है, जो जो टर्म यहाँ समझा रहे हैं उसको अच्छे से समझना है, क्या क्या चीज कहाँ पर चेंज हो रही है। तो जहां पर भी बीटा बीटा बार दिख रहा है वहां मोड ऑफ बीटा कर दो, तो ये हो गया मोड ऑफ बीटा का होल स्क्वायर माइनस, ये तो आपका ऐसे ही रहेगा, बीटा अल्फा बार रहेगा, ये कैंसिल नहीं हो रहा है, यहाँ यहाँ पे बा, बार नहीं है, यहाँ है, अल्फा पे है, यहाँ नहीं है, तो ये ध्यान से रखना। अल्फा बीटा बार हो गया, अल्फा अल्फा बार की जगह हम यहाँ पे क्या कर देंगे, मोड ऑफ अल्फा का होल स्क्वायर कर देंगे। फिर डिनोमिनेटर में भी आपको यहाँ पे दिख रहा है ना अल्फा इंटू अल्फा बार दिख रहा है, यहाँ बीटा इंटू बीटा बार दिख रहा है, तो यहाँ पे भी टर्म चेंज आएगी, बाकी सारा आपका एज इट इज रहेगा। तो ये हो गया one minus alpha beta bar minus alpha bar beta, यहाँ पे हो जाएगा आपका मोड ऑफ अल्फा का होल स्क्वायर और यहाँ हो जाएगा मोड ऑफ बीटा का होल स्क्वायर, और इक्वल वाली टर्म हमारी एज इट इज चल रही है। फिर अब ये हमने इसको मोड ऑफ बीटा में चेंज कर लिया। अब मोड ऑफ बीटा की वैल्यू तो हमें यहाँ पे गिवन है, तो हम उसको यहाँ पे पुट कर सकते हैं। तो now given mod of beta equal to one, ये हमें क्वेश्चन के अंदर ही गिवन है, तो जहां पर भी मोड ऑफ बीटा दिख रहा है वहां पे वन पुट कर दो। तो जो चीज हमें गिवन होती है ना उसको हमें यूज करना होता है, इसीलिए हमने इस मेथड से यहाँ पे क्वेश्चन किया। अगर ये वैल्यू हमें नहीं दी होती तो, तो हम कुछ और सोचते, बट मोड ऑफ बीटा की वैल्यू हमें यहाँ पे गिवन थी, तो हमें यहाँ पे इसी तरीके से इसको यहाँ पे सॉल्व करना, मोड ऑफ बीटा बनाना था। अब आप यहाँ पे सोच लो कि ये मोड ऑफ यहाँ ये जो मोड है उसी को हम अंदर लेके चले जाएं तो ये ऐसे नहीं सॉल्व होगा, जो हमारे पास तरीका है ये उसी से यहाँ पे सॉल्व होगा। तो नाउ मोड ऑफ बीटा की जगह पे आप वन रख लो, तो ये हो जाएगा आपका मोड ऑफ बीटा वन है तो ये वन स्क्वायर हो गया, माइनस बीटा अल्फा बार हो गया, माइनस अल्फा बीटा बार हो गया, और ये तो आपका यही रहेगा, इसकी तो कोई वैल्यू हमें गिवन नहीं है। और ये हो जाएगा आपका वन यहाँ पे पहले से, माइनस अल्फा बीटा बार हो गया, माइनस अल्फा बार बीटा हो गया, plus mod of alpha square हो गया, और यहाँ पे भी वन का स्क्वायर हो जाएगा। ये आपका साथ में ऐसे ही चल रहा है, ठीक है। अब वन का स्क्वायर को हम यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं और थोड़ा सा हमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को एक अरेंज करने की कोशिश करते हैं। तो ये वन का वन हो गया, देखो न्यूमरेटर को तो मैं एज इट इज रहने देती हूँ, one minus beta alpha bar minus alpha beta bar हो गया और ये प्लस मोड ऑफ अल्फा का स्क्वायर हो गया। अब देखो यहाँ सबसे पहले वन आ रहा है ना ऊपर, तो मैं यहाँ भी वन रख देती हूँ। टर्म के अकॉर्डिंग मैचिंग करके देखते हैं हमें मिलते कि नहीं। यहाँ बीटा अल्फा बार है तो क्या यहाँ पर है? यस ये है। अब ये टू इंटू थ्री लिखो या थ्री इंटू टू लिखो, बात तो एक ही होती है ना। अब मैं यहाँ पे माइनस का माइनस लिख देती हूँ, बीटा को पहले लिख देती हूँ, अल्फा को पीछे कर देती हूँ। फिर ये माइनस अल्फा बीटा बार मैंने एज इट इज लिख दिया, फिर प्लस वन का स्क्वायर वन होता है, वन इससे मल्टीप्लाई होके यही रह जाएगा। तो आप यहाँ पे क्या नोटिस कर रहे हो कि जो न्यूमरेटर में टर्म है वो की वो टर्म हमारे पास डिनोमिनेटर में भी सेम टर्म है। One one beta alpha bar beta alpha bar sign negative minus alpha beta bar minus alpha beta bar plus mod of alpha का स्क्वायर प्लस मोड ऑफ अल्फा का स्क्वायर। तो सेम टर्म मिल रही है तो हम यहाँ पे कैंसिल कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप यहाँ पे देखो, जैसे मुझे दिया हुआ है x plus two y upon x plus two y. बच्चे क्या करते हैं, एक्स से एक्स को काटते हैं, टू वाई से टू वाई को काटते हैं, ऐसे नहीं करता है। ये पूरी आपकी एक टर्म में x plus two y plus two कर देती हूँ और यहाँ x plus two y plus two कर देती हूँ। ये पूरी एक टर्म इस पूरे से कटेगी वन टाइम। जैसे टू ओवर टू क्या होता है, वन होता है ना, टू के टेबल में टू कितनी बार आता है, वन टाइम आता है ना। तो सेम ये भी इसी तरीके से आप एक्स और वाई की कोई वैल्यू यहाँ पे पुट करो, उसको सॉल्व करो, तो ये इसी तरीके से चेंज हो जाएगा। तो ऐसे ये वहां पे कैंसिल होता है। तो ये पूरी टर्म इस पूरी टर्म से यहाँ पे क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। तो हम यहाँ पे इसको पूरा इससे कट कर देते हैं। जैसे ये इससे पूरी कैंसिल होगी कितनी बार में, वन टाइम। जैसे टू ओवर टू वन होता है ना, वैसे ये भी दिस डिवाइड बाय दिस आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो हमारा यहाँ से हमें क्या मिल रहा है, यहाँ से हमें मिल रहा है one equal to modulus of beta minus alpha upon one minus alpha bar beta का यहाँ पे होल स्क्वायर मिल रहा है। अब हम होल स्क्वायर को उधर ले जाए क्योंकि हमें जो वैल्यू फाइंड करनी है उसमें स्क्वायर यहाँ पर नहीं है, तो स्क्वायर ही हटाना है, बाकी तो हमारी वैल्यू आ गई। तो स्क्वायर जब इधर आएगा तो रूट बनेगा और साथ में प्लस माइनस का साइन भी लेके आएगा। जब स्क्वायर इधर आएगा क्योंकि अंदर की वैल्यू से हमें यहाँ पे दो चीज मिल सकती है, तो ये हमने यहाँ पे कर दिया इस तरह से। लेकिन एक चीज आप यहाँ पे देखो, एक सेकंड इसको लिख लें पहले, किसी भी नंबर, अच्छा स्क्वायर तो यहाँ से हट गया ना, किसी भी नंबर का अगर आप मॉड्यूलस करते हो क्या कभी नेगेटिव वैल्यू आती है बाहर? हमने मैंने माइनस टू का मॉड्यूलस किया, बाहर क्या आएगा, प्लस टू आएगा। तो किसी भी नंबर का या किसी भी अगर आप Complex Numbers भी देखो, कोई भी जो मॉड्यूलस के अंदर है वो कभी भी नेगेटिव ना, यहाँ पे बाहर नेगेटिव नंबर नहीं देता है। तो इसीलिए हम यहाँ पे माइनस का साइन नहीं लेंगे, हम सिर्फ प्लस का साइन लेंगे। और रूट और वन, रूट ऑफ वन क्या होता है, वन ही होता है, और सिर्फ पॉजिटिव लेंगे हम, यहाँ पे नेगेटिव नहीं लेंगे क्योंकि मॉड्यूलस के अंदर जो भी नंबर होता है वो कभी भी बाहर नेगेटिव नंबर नहीं देता है। तो इसका आंसर हमें यहाँ पे क्या मिल गया, हमें इसका आंसर हमने फाइंड करके बता दिया कि इसकी वैल्यू यहाँ पे क्या आ रही है, वन आ रही है।
ओके, तो ये हमने यहाँ पे बता दिया कि modulus of beta minus alpha divide by one minus alpha bar beta की वैल्यू हमारी आ रही है वन। तो यही प्रोसेस आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। सबसे पहले फॉर्मूला हमें यहाँ पे देखना है, ये फॉर्मूला हमें लगाना है, थोड़ा सा दिमाग में रखना है ये फॉर्मूला। फिर इन तीनों की वैल्यू हमें यहाँ पे निकाल के लेकर आनी है। तो ये आपका मॉड्यूलस ऑफ जेड, तो अंदर वाला कौन हुआ, जेड हुआ, जेड हुआ तो जेड ऑफ मॉड्यूलस, यहाँ पे कॉन्जुगेट ऑफ जेड आप इजीली फाइंड कर सकते हो। फिर हमने तीनों वैल्यू को यहाँ पर क्या कर दिया, पुट कर दिया। पुट करने के बाद में हमने लेफ्ट वाले को यहाँ पर सॉल्व किया। सॉल्व किया तो देखा कि हमारा यहाँ पे इसी तरह की जो हम यहाँ पे लेकर चले के उसी तरह की टर्म यहाँ पे बन रही है, तो हमने उनकी वैल्यू भी रख दी। फिर हमें मोड ऑफ बीटा गिवन था तो हमने वो भी रख दिया और उसको सॉल्व किया तो हमारा आंसर यहाँ पे देखो किया कितना सारा लंबा चौड़ा और लेकिन आंसर सिर्फ यहाँ पे क्या आ रहा है हमारा वन आ रहा है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको दो तीन बार प्रैक्टिस करना और हर वीक में इसको एक बार प्रैक्टिस करना ताकि आप भूलो नहीं, क्योंकि ये टर्म जो है मेनली के क्या तरीका लेकर के इसको सॉल्व करना वो आप भूल जाते हो तो इसको सॉल्व नहीं कर पाते हो, और ये सबसे ज्यादा मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, तो ये आप बिल्कुल बिल्कुल अच्छे से दिमाग में बिठा के रखना है। क्या क्या चीज, तीन चीज यहाँ पे ध्यान रखनी है। एक तो ये फॉर्मूला लेना है और ये तीनों इसके, एक तो फर्स्ट फॉर्मूला याद रखो, दूसरा ये कि जो अंदर वाला जो है मॉड्यूलस के अंदर वही हमारा जेड है। तो फॉर्मूला याद है, जेड आपको पता है, तो ये चीज आप यहाँ तक पूरा सॉल्व कर लोगे। तीसरा यहाँ पे ये वैल्यू पुट करने का, जो आपको वैल्यू आगे जाके इसमें पुट करनी है। तो तीन चीज यहाँ पे याद रखोगे और इजीली आपका क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, कंसेप्ट से पढ़ते हो कोई गड़बड़ नहीं होती है। तो ये चीज कहीं कहीं पे तो कुछ कुछ चीजें दिमाग में रखनी पड़ती है, तो ये वो क्वेश्चन है जो थोड़ा दिमाग में रखना है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैं इस वीडियो में इसको अकेले को सॉल्व कर रही हूँ। बाकी बचे हुए क्वेश्चन, तीन जो क्वेश्चन बचे हुए हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करें। और आपको अगर वीडियो पसंद आ रहे हैं तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना, और लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। लाइक करने से क्या होगा कि मोटिवेशन मिलता है कि इतने सारे बच्चों को वीडियो पसंद आ रही है, तो कुछ काम करने का, कुछ अच्छा आपको क्वालिटी देने का यहाँ पे बहुत रहता है हमारा। Okay, thank you.